आज मैं बना रही हूँ Manchurian Ball, जिसे मैं शेज़वान चटनी के साथ सर्व करूँगी। तो मैं इसके इंग्रेडिएंट बता दूँ। मैंने यहाँ पे 2 कैबेज मतलब पत्ता गोभी को ग्रेट किया है और उसके साथ आधी प्याज भी ग्रेट की है। ये इतनी प्याज आपको भी लेनी है, मैंने भी इतनी यूज़ की है। मैंने इस ग्रेटर से ग्रेट किया है, आप चाहें तो कद्दूकश भी कर सकते हैं। अब इसमें मैं और चीज़ें मिलाने लगी हूँ। यहाँ पे सबसे पहले मैं ऐड करूँगी इसमें ये गाजर है जिसे मैंने ग्रेट किया है इसी ग्रेटर में। आधा कप गाजर है। मैंने यहाँ पे कुछ ही सब्जियाँ यूज़ करी हैं, आपके पास अगर ज़्यादा हो तो आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं ऐड करूँगी यहाँ पे धनिया पत्ती, इसे भी मैंने महीन महीन चॉप कर लिया है, आधा कप ये भी है। आप चाहें तो क्वांटिटी अपने हिसाब से बढ़ा और घटा सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक मिर्च ली है, हरी मिर्च, जिसे मैंने बहुत महीन चॉप किया है क्योंकि बच्चे भी खाएंगे तो इसलिए मैंने बहुत महीन चॉप किया है। आप मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। ये मैंने आधा छोटा चम्मच जिंजर पेस्ट और आधा छोटा चम्मच गार्लिक पेस्ट लिया है, उसे मैं मिक्स करूंगी। आप चाहें तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूंगी Salt अपने टेस्ट के हिसाब से। अब मैं ऐड करूंगी यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर। मैं आधा ही चम्मच ले रही हूँ क्योंकि मैंने हरी मिर्च भी डाली है। मैं यहाँ पे डालूँगी एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। जी हाँ, गरम मसाला पाउडर, इसमें गरम मसाला पाउडर भी जाएगा। अब मैं ऐड करूँगी 1 पिंच अजीनोमोटो, ये मैंने 1 पिंच लिया है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि जितने भी मेरे सूखे मसाले हैं वो इस कैबेज में अच्छे से मिक्स हो जाएं।
अब मेरी सब्जियां अच्छे से मिक्स हो गई हैं, इसमें सूखे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो मैं इसमें ऐड करूंगी कॉर्नफ्लावर। आप चाहें तो अरारोट भी मिक्स कर सकते हैं। अब मैं ऐड करूंगी यहाँ पे कॉर्नफ्लावर। यहाँ पे पहले मैं 3 चम्मच बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड करूँगी। इसे मैं धीरे धीरे करके ऐड करूँगी क्योंकि टोटल मैं यहाँ पे 5 चम्मच ऐड करूँगी। तो पहले मैं 3 चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड करूँगी, फिर इसमें मैं ऐड करूँगी 3 चम्मच मैदा। अब इसे मैं हाथों से अच्छे से मिक्स करूँगी। अभी आप देख रहे हैं कि सब्जियों ने बाइंड होना स्टार्ट नहीं किया है क्योंकि कॉर्नफ्लावर और मैदा मैंने कम डाला है। आप भी इसी हिसाब से देखकर डालेंगे। मेरे यहाँ पे टोटल 5 चम्मच मैदा 5 चम्मच कॉर्नफ्लावर लगे थे, लेकिन ये डिपेंड होता है सब्जियों पर कि आपने सब्ज़ी को काट के धोया है कि काटने के बाद धोया है, तो उस पर भी डिपेंड है। तो आपके ज़्यादा भी लग सकते हैं और कम भी लग सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर और 2 चम्मच मैदा और डाल के अच्छे से मिक्स करूँगी। ये देखिए, आपको इस कंसिस्टेंसी के आने तक मैदा और कॉर्नफ्लावर ऐड करना है। जैसे ये आटे की तरह एक साइड होने लगेगा वैसे ही आपको भी करना है। मैंने ऑयल को हीट करने के लिए रख दिया था, मेरा ऑयल गर्म हो गया है। अब मैं इसमें छोटे छोटे बॉल बनाकर ऑयल में डालूंगी और इसे मीडियम आंच पे ही फ्राई करूंगी। अब इसे हल्के हल्के हिलाते हुए फ्राई कर लें चारों तरफ से। गोल्डन ब्राउन जब हो जाए तब मैं इसे बाहर निकालूंगी प्लेट में।
ये देखिए मेरे बॉल्स फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसे प्लेट में निकाल कर आपको दिखाती हूँ। ये है मेरी डिश का फाइनल लुक। इसे मैंने शेजवान चटनी के साथ सर्व किया है। आप भी बनाएं और एंजॉय करें। Thanks for watching.